हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं Technical analysis बहुत सारे अल्ट्स कॉइन एंड बिटकॉइन का, एंड साथ ही यहाँ पे बात करेंगे ढेर सारी cryptocurrency के मार्केट की न्यूज़ के बारे में। तो वीडियो को शुरुआत पूरा जरूर देखिएगा, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी लोगों के साथ, ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं बिटकॉइन से रिलेटेड। तो बिटकॉइन के अंदर कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए, जैसे कि कल भी हम लोगों ने डिस्कशन किया था अबाउट द बिटकॉइन कि बिटकॉइन के अंदर अभी जो मोमेंटम है वो कहीं ना कहीं थोड़ा साइडवेज के अंदर है, और इसमें अगर कोई पंप आता है या कुछ भी चीज़ें होंगी तो मैक्सिमम मार्केट 17,600 जा सकता है। बट जो करंट यहाँ पे मार्केट चल रहा है ये कहीं ना कहीं डाउनफॉल की तरफ है, जिसमें कि मार्केट अगर थोड़ा करेक्शन लेगा तो मार्केट 15,600 के आसपास बाउंस यहाँ पे कर सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको कि आप बिटकॉइन के अंदर देख के चल सकते हैं। और इसके अलावा मार्केट अगर कुछ भी मोमेंटम देखा तो ये दो जो लेवल्स हमने कल की वीडियो में भी डिस्कस करे थे ये ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाले हैं। इसी के तौर पे अगर हम लोग बात करते हैं सीएमई गैप के बारे में, तो इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए, प्राइस स्टिल वहीं पे आसपास चल रहा है और अभी भी रिजेक्शन के चांसेस उतने ही बने हुए हैं। हालांकि ट्रायंगल आपको ब्रेकआउट सा मिल रहा है, लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत और एडजस्ट करोगे ना इस ट्रायंगल को तो ये मे बी आपको थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिले, बट ये इतना प्रॉपर ब्रेकडाउन नहीं है। तो नीचे की तरफ आपको 15,500 और ऊपर की तरफ लगभग अगर हम लोग बिटकॉइन के ही तौर पे बात करें ना कि सीएमई चार्ट के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे जो ऊपर का लेवल है वो लगभग 17,500 के आसपास हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी अगर आपको कंफ्यूजन लगता है कि कैसे Technical analysis होता है, कैसे एंट्री एग्जिट्स होते हैं, कैसे इन जो जोन्स होते हैं जहाँ पे प्राइस बहुत चॉपी है इनको ट्रेड करना चाहिए, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पे Technical analysis के कोर्स में इनरोल कर सकते हैं, जिसके अंदर आप पर्सनली यहाँ पे सीख सकते हैं कि कैसे मार्केट को जज किया जाता है, किस किन लेवल पे एंट्री लेने, किन लेवल पे एग्जिट लेने और किस तरीके से मार्केट को देखा जाता है। आपकी जो देखने का नजरिया मार्केट का वो पूरी तरीके से यहाँ पे चेंज होने वाला है। इवन दैट अगर आप चाहते हैं सिग्नल ग्रुप में ज्वाइन करना तो वो भी आप कर सकते हैं, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको डिटेल स्क्रीन पर मिल जाएगी। इसकी भी आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो सारी यहाँ पे मिलती है और आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी ईमेल आईडी या फिर मेरे टेलीग्राम आईडी के ऊपर, जो दोनों ही आपको यहाँ पे दी गई हैं और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं बिटकॉइन के बाद हम लोगों ने बिटकॉइन की डोमिनेंस देख ली है, डोमिनेंस के साथ सॉरी सीएमई गैप। अब डोमिनेंस की अगर बात करें तो डोमिनेंस में गिरावट हमें देखने को मिली है। जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि डोमिनेंस यहाँ से बहुत ज़्यादा बाउंस नहीं हो सकती, होगी तो लगभग फोर्टी के एस ए रेंज तक आ सकती है, लेकिन अभी फिलहाल में हमें थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला है। यहाँ पे हम ज़्यादा चीज़ें एक्सपेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि अभी भी ये बिल्कुल पॉसिबल है कि यहाँ से थोड़ा सा प्राइस बाउंस करे और फिर हमें एक ड्रॉपमेंट देखने को मिले। तो यहाँ पर अगर इस तरीके का कोई प्राइस बनता है तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस होंगे कि वो हमें एक अप चैनल के फॉर्म में बनता हुआ मिलेगा और ये चैनल जब भी ब्रेक होता है मार्केट इसको नीचे की तरफ पुश करेगा। यानी कि अगर डोमिनेंस बिटकॉइन के नीचे गिरती है तो अल्ट्स वन के लिए बेनिफिट होगा, लेकिन बिटकॉइन कहने के अपनी डोमिनेंस अपनी पावर को वहाँ पे लूज भी करेगा। अल्टकॉइन की डोमिनेंस की अगर बात करें तो अल्टकॉइन की डोमिनेंस अभी थोड़ी सी स्टेबल हुई है।
आज आपको थोड़ा सा पंप देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर भी आपको एक चैनल जैसा फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है और इसी फॉर्मेशन की वजह से जो मार्केट है वो कहीं ना कहीं ऐसा बियर फ्लैग की तरह एक्ट कर रहा है। जैसे कि लास्ट टाइम मार्केट ने यहाँ पे एक बुल फ्लैग की तरह एक्ट किया था, वैसे ही अगर अभी हम मार्केट को देखने की कोशिश करें तो ये मार्केट का एक बियर फ्लैग का मोमेंटम है जो कि इसके बेस पॉइंट टेन पॉइंट सेवन टू के आसपास यहाँ पे इसको ला सकता है। तो ऑब्वियसली बात है, अगर बिटकॉइन बिटकॉइन की डोमिनेंस ड्रॉप हो रही है तो उसके साथ अल्टकॉइन की डोमिनेंस नहीं गिरना चाहिए, ये थोड़ी सी पंप होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं अगर ये भी ड्रॉप करती है तो बीटीसी पेयर में भी जो टोकन्स होंगे वो इस टाइम पे यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग इथेरियम के बारे में। इथेरियम बहुत ही ज़्यादा डिस्को डांस वाली सिचुएशन के अंदर यहाँ पे चल रहा है। जैसे मैंने आपको कल भी कहा था कि इस लाइन के नीचे का मार्केट रहता है तो आप शॉर्ट की पोजीशंस की तरफ ध्यान दे सकते हैं, लेकिन वो चीज़ अभी भी वैलिड है क्योंकि इथेरियम का जो रेजिस्टेंस पॉइंट है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर हम लोग बात करें तो इस पॉइंट के आसपास से भी हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि चार्ट थोड़े हौच-पौच हो गए तो मैं इसे यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पर आप सिंपली अगर देखने की कोशिश करें इथेरियम के अंदर तो मार्केट की ये जो ट्रेंड लाइन है, अपर ट्रेंड लाइन, इसी को बस मार्केट अभी यहाँ पे टेस्ट कर रहा है और इन फ्यूचर ये ट्रेंड लाइन जैसे भी एक प्रॉपर तरीके से ब्रेक होती है आपको एक अच्छा मोमेंटम इथेरियम में मिल सकता है, लेकिन अगर ये ब्रेक नहीं हो रही है तो मार्केट के अंदर मोमेंटम में डाउनफॉल भी देखने को मिल जाएगा। हालांकि अगर आप नीचे से भी इस लाइन को कंटिन्यू करें तो ये कुछ इस तरीके से मोमेंटम ले लेती है, थोड़ा सा फेक आउट आप यहाँ पे कह सकते हो, बट इसको हम इस तरीके से जज नहीं करेंगे, थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा कि प्राइस के अंदर थोड़ी क्लियरिटी हमें देखने को मिले। इसी के तौर पर अगर बात करें तो यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट एक रेजिस्टेंस देखने को मिल ही जाता है। ये रेजिस्टेंस अगर मार्केट क्लियर नहीं कर पाता है 1230 के आसपास का तो प्राइस के अंदर कोई भी बढ़ोतरी नहीं होगी, और अगर होती भी है तो मैक्सिमम हम लोग 1300 से 1350 के बीच में ही जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर अभी भी आ, कह सकते हैं कि जो हेड एंड शोल्डर है, शोल्डर हेड एंड शोल्डर थोड़ा सा वैलिड है, लेकिन अगर यहाँ से रिजेक्शन मिलता है तो प्राइसेस के अंदर एक अच्छा ड्रॉप देखने को मिलेगा। लेकिन बहुत हद तक जो बिटकॉइन है, इथेरियम है, ये सब एक ही जैसे यहाँ पे फॉर्मेशन करने वाले हैं। सीएमई चार्ट में सीएमई गैप फिल हो गई है, थोड़ा बहुत प्राइस मोमेंटम दे रहा है, लास्ट टारगेट 1300 के आसपास हो सकता है, प्राइसेस के अंदर थोड़ा इंक्रीमेंट देखने को मिले। और वहीं पर अगर हम लोग बात करें तो ये जस्ट एक रिट्रेसमेंट है जिसका बाउंस हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। लाइटकॉइन की बात करें तो लाइटकॉइन के अंदर अभी भी करेक्शन अच्छा खासा चल रहा है एंड अगर एक छोटे रेजिस्टेंस की बात करें तो लाइटकॉइन लगभग 78 79 डॉलर के बीच में एक रेजिस्टेंस लेके बैठा है। यहाँ से प्राइसेस ऑब्वियसली इस बेस तक आने चाहिए, जिसके बाद अगर मार्केट कोई मोमेंटम दे वेल एंड गुड। लेकिन हाँ, यहाँ पे आप ये भी बोल सकते हो कि क्या ये एक बुल फ्लैग की तरह एक्ट कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक बुलिश फ्लैग है। तो अगर इसका कोई भी ब्रेकआउट इस तरीके का आपको देखने को मिले जहाँ पे कि प्राइस इस लेवल के ऊपर जाए और यहाँ कहीं पे एक सपोर्ट क्रिएट करता है, देन हम इसको as a bull flag treat करेंगे, नहीं तो ये हमारी एक शॉर्ट पोजीशन रहेगी जहाँ पे प्राइसेस लगभग सिक्सटी फोर डॉलर तक नीचे की तरफ यहाँ पे आ सकते हैं। वहीं पे हम लोग बात करते हैं बाइनेंस कॉइन के बारे में, तो बाइनेंस कॉइन का करेक्शन आप कंटिन्यू फॉल देख ही सकते हैं, मार्केट ऑलरेडी फॉल कर गया था। रेजिस्टेंस कल मैंने आपको बता दिया, जो पहले एज ए सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा था वो भी रेजिस्टेंस है, तो 308 310 के आसपास आपको बाइनेंस कॉइन में भी यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि रेजिस्टेंस देखने को मिल जाता है।
नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग एक्सआरपी के बारे में। तो एक्सआरपी ने अभी तो यहाँ पे बाउंस ले लिया है, बट ये कितने टाइम तक ले पाएगा ये श्योर नहीं हो पाएंगे। तो जब भी मार्केट इस लाइन को ब्रेक करता है, ब्रेक करने का सिंपल सा मतलब होता है कि बॉडी क्लोजिंग अगर नीचे करता है, विक्स नहीं, तो यहाँ पर आपको एक अच्छा खासा ड्रॉपमेंट देखने को मिलेगा। एंड क्योंकि अब मंथली कैंडल परसों यहाँ पे क्लोज हो जाएगी सुबह साढ़े पाँच बजे इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग, तो उस टाइम पे भी हम बहुत सारी चीज़ों का एनालिसिस कर सकते हैं। हो सकता है मार्केट तब तक थोड़ा सा साइडवेज यहाँ पे चले। नेक्स्ट पे हम लोग बात करते हैं डॉट के बारे में। तो डॉट के अंदर हम थोड़ा सा अप मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अभी तक तो ये मोमेंटम अभी हमें इतना देखने को नहीं मिला है। डॉट का जस्ट जो लास्ट सपोर्ट है वो है 4.9। यहाँ से अगर मार्केट कोई भी बाउंस लेता है तो शॉर्ट टर्म में मार्केट का ये एक लेवल जो है 5.9 या 6 डॉलर के आसपास, बस वहीं तक मार्केट बाउंस ले सकता है और फिर मार्केट के अंदर वापस ड्रॉपमेंट देखने को मिलेगा जो मार्केट को 3.5 डॉलर तक यहाँ पे ला सकता है, जो कि हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि इतना प्राइस यहाँ पे इन फ्यूचर आ जाएगा अगर वापस से सिक्स डॉलर के आसपास से कोई भी रिजेक्शन मार्केट के अंदर देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं नियो के बारे में। तो नियो अभी बहुत ही ज़्यादा साइडवेज के अंदर है, ट्रायंगल के अंदर है, जिसमें कोई भी पोजीशन डिसाइड नहीं है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल रिजेक्शंस हमें देखने को मिले हैं इस वाले रेजिस्टेंस से, तो यहाँ पर यही प्रोबेबिलिटी बनती है कि मार्केट यहाँ पे ब्रेक करके नीचे की तरफ आएगा, जो कि 5.4 के आसपास यहाँ पे रह सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कार्डेनो के बारे में। तो कार्डेनो में कल मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, ये वाला एक बेयरिश फ्लैग है जो अच्छी तरीके से यहाँ पे ब्रेकडाउन हो गया है, वापस प्राइस ऊपर आ रहा है, पर ये जो लेवल है ये एज अ रेजिस्टेंस यहाँ पे वर्क करेगा। यहाँ पे 0.3 के आसपास है, स्टॉप लॉस हम 0.3233 के आसपास देख सकते हैं एंड टारगेट्स 0.27 और 26 के अभी भी स्टिल वैलिड है। हाँ, अगर इन फ्यूचर ऐसा होता है कि आने वाले एक या दो दिन में मार्केट ऊपर क्लोजिंग दे दे, देन ये थोड़ा सा बुलिश हो सकता है, जहाँ से फिर हमें एक रिजेक्शन में भी इस लेवल से देखने को मिले। लेकिन अभी के तौर पे देखा जाए तो अभी ये पैटर्न क्योंकि ब्रेक हुआ है तो थोड़े बहुत चांसेस हैं कि मार्केट इसको कंटिन्यू करेगा और इसी डायरेक्शन में नीचे की तरफ ड्रॉप यहाँ पे कर जाएगा। नेक्स्ट पे बात करते हैं chainlink के बारे में। तो chainlink में एक अच्छी खासी रैली हम कह सकते हैं यहाँ पे देखने को मिल रही है। छोटा सा एक रेजिस्टेंस यहाँ पे ज़रूर है, अगर आप इस रेजिस्टेंस को देखोगे तो एग्जैक्टली 7.4 7.5 के आसपास हमें देखने को मिलता है। बट हो सकता है कि आने वाले दिसंबर मंथ में हमें इसमें शायद कोई रैली देखने को मिले, मे बी शायद ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट की, क्योंकि इसका जो आ, कह सकते हैं आई थिंक कोई सा टेस्ट नेट है जिसकी न्यूज़ है, मैं आपको आगे कवर करूँगा, वो यहाँ पे आने वाला है। तो मैंने आपको पहले भी क्लियर कर रखा है कि अगर मार्केट इसका हाई तोड़े 9.5 तो आपके लिए लॉन्ग पोजीशन है, और अगर मार्केट इसका 5.6 को ब्रेक करता है तो मार्केट कहीं ना कहीं डाउनफॉल की पोजीशंस में यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट पे बात करते हैं मैटिक के बारे में। तो मैटिक अभी तो थोड़ा सा अंडरलाइन ही चल रहा है, जो रेजिस्टेंस हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था उसके थोड़ा सा नीचे ही है। तो अभी जब तक इसका बेस 0.77 का सही सलामत है, हमारे ठीक ठाक सा मोमेंटम है, जिसमें शॉर्ट टर्म में कोई बाउंस अगर आता है तो उसके बाद हम शॉर्ट के ट्रेड्स को फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट पे बात करते हैं माना के बारे में। माना का जो राइजिंग वायरस था वो भी यहाँ पे ब्रेक हो गया है, जैसा हमने आडा के अंदर देखा। और यहाँ पे अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट स्टिल यहाँ पे वैलिड है, जहाँ पे लास्ट टाइम सपोर्ट्स और इस टाइम पे रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो प्राइसेस के अंदर जो भी ड्रॉपमेंट है वो हमें इसी पॉइंट से देखने को मिल रहा है। इट मीन कि हम अभी एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि माना के अंदर जो प्राइसेस है वो 0.35 तक यहाँ पे आ सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सेंट के बारे में। तो सेंट के अंदर भी अगर आप चीज़ों को देखने की कोशिश करें तो लगभग सिमिलर सा ही पैटर्न है। यहाँ पर भी अगर मैं एक लेवल को लगाऊं तो ये एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह एक्ट यहाँ पे कर रहा है। हालांकि ये थोड़ा सा बुलिश फॉर्मेशन पैटर्न ज़रूर है, बट अभी तक इसमें कोई ऐसा कंफर्मेशन नहीं मिला है, तो हम थोड़ी देर वेट करेंगे और उसके बाद ही फिर ये देखेंगे कि क्या यहाँ पे कोई चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं या फिर जस्ट ये पैटर्न अभी थोड़ा साइडवेज के अंदर ही यहाँ पे मोमेंटम करता है। तो ये थे दोस्तों सारे कॉइन जो कि हम लोगों ने ऑलमोस्ट यहाँ पे देख लिए। अब आते हैं सबसे पहले अपनी न्यूज़ के ऊपर। आज की सबसे पहले न्यूज़ आ रही है chainlink की तरफ से, जहाँ पे कि 25% की रैली को एक्सपेक्ट करें, जो मैंने आपको चार्ट्स के अंदर भी दिखाया है, क्योंकि यहाँ पे स्टेकिंग प्रोग्राम लॉन्च होने वाला है दिसंबर के अंदर और ये इनका chainlink इकोनॉमिक्स 2.0 का ही यहाँ पे हिस्सा रहेगा, जिससे कि chainlink के जो होल्डर्स हैं उनको बूस्ट मिलेगा, ज़्यादा अर्निंग्स वो कमा पाएंगे और ये सारी चीज़ें दिसंबर 6 को होने वाली हैं। देखो दिसंबर 6 बहुत ज़्यादा पास है, तो जो भी इफेक्ट होगा वो हमें कल परसों के अंदर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि एग्जैक्टली जिस दिन डेट आएगी उसके बाद से स्टेकिंग चालू होती है। तो अगर मार्केट से कोई बाइंग होती है बड़ी क्वांटिटी में लिंक्स की, देन फिर ये डिफरेंट हो जाएगा कि हाँ उसके बाद भी हमें वो मोमेंटम कंटिन्यू दिखे और जो भी चीज़ें वो 6 तारीख है उसके आसपास में हमें क्लियर होती हुई यहाँ पे मिल जाएंगी। तो अगर आप लोग भी एक्साइटेड हो इस चीज़ के लिए तो वेरी गुड, लिंक होल्ड करते हो तो स्टेकिंग का मौका भी यहाँ पे ले सकते हो और दिसंबर के अंदर हो सकता है कि इसके अंदर कुछ पॉजिटिव मोमेंटम मिले। तो लेवल्स मैंने आपको चार्ट के ऊपर पहले से यहाँ पे बता दिए हैं। अगली दोस्तों एक बहुत अच्छी खबर आ रही है नॉन वेल्स की तरफ से, यानी जो वेल्स एड्रेसेस नहीं है बिटकॉइन के, कहीं ना कहीं वो बिटकॉइन में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और यहाँ पे जो एक्यूमुलेशन के रिकॉर्ड है वो नए नए यहाँ पे बनते जा रहे हैं। हालांकि कौन लोग हैं ये, तो ये सारे हैं स्मॉल रिटेलर, जैसे आप, मैं और हम सभी लोग, जो कि कहीं ना कहीं दो कैटेगरीज में डिफाइन करे गए। सबसे पहले जो इनकी कैटेगरी है वो है श्रिम्प की, जो कि कम से कम एक बिटकॉइन या उससे कम यहाँ पे होल्ड करते हैं, और दूसरी कैटेगरी है क्रैब की, जो कि यहाँ पे 10 बिटकॉइन से कम यहाँ पे होल्ड करते हैं। तो अगर आप इस कैटेगरी में से किसी में भी आते हो तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आप यहाँ पर एक नॉन वेल होल्डर क्रिप्टो यहाँ पे बन चुके हो। और अगर आप इस चार्ट को देखने की कोशिश करते हो तो यहाँ पर आपको बहुत ही क्लियरली समझ आएगा कि कितना ज़्यादा इनका वॉल्यूम एकदम से बढ़ा है। लास्ट टाइम पे वॉल्यूम थोड़ा सा जो डिप था लास्ट वाला आई थिंक ट्वेंटी के आसपास का वहाँ बढ़ा था और अभी ये इस टाइम पे भी बढ़ा है। तो यहाँ पे जो बाइंग्स है ना वो अच्छी खासी हो रही है, आप चार्ट्स ग्राफ सारी चीज़ें देख पाओगे। और कहीं ना कहीं रिटेलर्स को भी शायद इतना लग रहा है कि हो सकता है एफटीएक्स के कांड के बाद भी ये सारी चीज़ें हुई हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो इस जगह पे बिटकॉइन को एक्यूमुलेट यहाँ पे कर रहे हैं। अगली दोस्तों एक बुरी खबर आ रही है blockfi की तरफ से, बड़ा प्रोजेक्ट जो कि फिर से यहाँ पे bankruptcy के लिए उन्होंने फाइल कर दिया है। हालांकि इसके जो सिम्टम्स हैं वो पहले से देखने को मिल गए थे, पहले भी हमने बात करी थी इसके बारे में, लेकिन अब फाइनली यहाँ पर ये bankruptcy की तरफ जा रहे हैं और यहाँ पर जो भी सारी चीज़ें वो यहाँ पे होने वाली। तो अगर आपने आगे पीछे कभी भी blockfi में इन्वेस्टमेंट किया है तो जाके देख लो, क्योंकि हो सकता है bankruptcy फाइल करने के बाद आपको आपका पैसा ना मिले, तो जाके चेकआउट कर लो। लेकिन हाँ, इनका bankruptcy का रेट जो मैंने कल देखा था ट्विटर के ऊपर वो लगभग 1 बिलियन से 10 बिलियन के बीच में था, तो बहुत बड़ा झटका लग सकता है जैसे इनकी bankruptcy फाइल हो जाती है। और उसके बाद अगर वैसे भी इन्होंने पेमेंट्स देना तो पहले से स्टॉप कर ही दिया है, तो ये चीज़ ध्यान रखो कि मार्केट में एक झटका इस चीज़ से भी यहाँ पे लग सकता है। इसके बाद अगला नंबर किसका होगा, वो तो इसके bankruptcy के बाद ही पता पड़ेगा। अगली दोस्तों खबर यहाँ पे आ रही कंपाउंड की तरफ से, और हम सभी को पता है कि आगे ना पीछे भी क्या क्या चीज़ें हुई हैं, जैसे आवे यहाँ पे एक्सप्लोइड हुआ था, फेल हो गया था बहुत सारी चीज़ों में, तो कंपाउंड ने उस चीज़ से यहाँ पे सबक लिया है और कहा है कि अब हम लोग यहाँ पे ना लैंडिंग कैप्स लगाने वाले हैं कि आप इससे ज़्यादा लैंड नहीं कर सकते। तो इनका कहना है कि आप दस टोकन से ज़्यादा बोरो नहीं कर पाओगे इस टाइम पे। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो कंपाउंड के अंदर एक डाउ यानी कि डिसेंट आप कह सकते हो कि वोटिंग यहाँ पे हुई है जिसका रिजल्ट पॉजिटिव आया है, और इसके अंदर बहुत सारे लिमिटेशंस के बारे में बात करी गई थी, जैसे कि ten risk partner borrow capital और ten compound versus two asset, जिसमें कि पहले कोई भी लिमिट नहीं हुआ करती थी, बहुत कम ही टोकन्स में थी। अब सभी टोकन्स में यहाँ पे एक रिकमेंडेड वैल्यू कह सकते हैं कि आपको एक लिमिट देखने को मिल रही है, जैसे कि कोई भी इसका मिसयूज़ यहाँ पे ना कर पाए, जो मेरे हिसाब से अच्छी बात है। लेकिन ये कितना ज़्यादा वैलिड होता है, कितना ज़्यादा हो पाता है, ये तो हमें आने वाले टाइम में ही पता यहाँ पे पड़ पाएगा। अगली दोस्तों खबर यहाँ पे आ रही कार्डेनो की तरफ से। कार्डेनो कल भी खबर में था, आज भी खबर में आया है, और कहीं ना कहीं जो एडा स्वैप है वो बेसिकली हो सकता है कि जो आडा के अंदर टीवीएल है यानी टोटल वैल्यू लॉक, उसको यहाँ पे फिर इंक्रीज कर सके। अगर हम लोग पिछले साल मतलब इस साल के मार्च की बात करें तो इसका टीवीएल लगभग 326 मिलियन के आसपास था, लेकिन अभी के तौर पर अगर हम इसके टीवीएल की बात करें तो 57 मिलियन का यहाँ पे हो चुका है। तो इसका सिंपल सा मतलब यही है कि कहीं ना कहीं इसमें डिक्रीज हुआ है, लेकिन इनका एक प्रोजेक्ट बहुत टाइम से यहाँ पे वर्किंग कर रहा था जिसका नाम है एडा स्वैप। तो उसका जो लॉन्च है, उसका टेस्टनेट जो है वो यहाँ पे जून के अंदर आया था और आई थिंक अब मेन नेट यहाँ पे आने वाला है, जिसमें ये लोग बता रहे हैं कि दो साल से ये लोग बिल्ट और इसमें सारी चीज़ें कर रहे थे। तो आई थिंक ये एक अच्छी चीज़ हो सकती है जिसका असर हमें डेफिनेटली डायरेक्ट तो देखने को ना मिले, लेकिन आने वाले इस बुल रन में आडा की प्राइसेस आडा के इकोसिस्टम में बहुत ज़्यादा मिल सकता है। आडा के ऊपर ध्यान रख के चल सकते हो। अगली दोस्तों एक बहुत अच्छी खबर ये हो सकती है कि जो fidelity इन्वेस्टमेंट है वो मे भी हो सकता है कि shiba inu को लिस्ट करने पे ध्यान यहाँ पे दे। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि एक ट्विटर अकाउंट ने यहाँ पे पूछा था कि क्या shiba inu को भी यहाँ पे लिस्ट किया जाएगा, तो fidelity ने कहा कि देखो अभी तो हमारे पास बिटकॉइन और इथेरियम है जो कि टकाटक है, आगे हम एक्सप्लोर करेंगे और आपके फीडबैक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर जो चीज़ें हुई हैं वो कहीं ना कहीं ये एक्सप्लोरेशन टीम पे लाती हैं, और fidelity देखो बहुत बड़ी कंपनी है और अभी के जो कांटे कांड सारे हुए हैं एफ टी एक्स एंड बहुत सारे bankruptcies, उसके बाद आई डोंट थिंक कि वो इतना ईजी तरीके से आप चीज़ों को करेंगे। बिटकॉइन इथेरियम उनके लिए बहुत हाईली सिक्योर है, बाकी जिस भी प्रोजेक्ट में वो जाएंगे वो सबसे पहले इन्वेस्टर के बेनिफिट को शायद यहाँ पे देख के चलने वाले हैं। अगली दूसरा पे खबर आ रही है रैप बिटकॉइन से रिलेटेड। तो रैप बिटकॉइन यहाँ पे डिस्काउंट पे मिल रहा है, अगर आप लेना चाहते थे तो ले सकते हो। हालांकि इसके लिए आपके पास बिटकॉइन होना चाहिए जिसको आप कन्वर्ट कर पाओ रैप बिटकॉइन में, लेकिन डायरेक्ट लेके कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि आपको क्वांटिटी में कोई भी चेंजेस नहीं मिलेंगे। लेकिन हाँ, जिनके पास पड़ा था बिटकॉइन पहले का वो लेना चाह रहे हैं या कैश पड़ा है उससे बिटकॉइन ले रहे हैं, तो वेब बिटकॉइन ऑलरेडी 1.5% के लो पे चल रहा है जो कि डिस्काउंटेड प्राइस है, और ये डेफिनेटली आपके लिए एक अच्छा मौका पे हो सकता है। यहाँ पे आप करंट डब्ल्यू बी टी सी की सप्लाई भी देख सकते हैं, उसकी टोटल डब्ल्यू बी टी सी की सप्लाई और क्या-क्या सारी चीज़ें हो रही हैं, और इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जज कर सकते हैं कि क्या आपके लिए डब्ल्यू बी टी सी इस टाइम पे लेना यहाँ पे बेटर होगा या फिर नहीं होने वाला है। आज की दोस्तों आखिरी खबर की बात करें तो ये आ रही है इंडिया की तरफ से, और इंडिया में हम सभी को पता है सीबीडीसी का जो हल्ला गुल्ला था वो बड़ा मस्त गया, जो इन्होंने लॉन्च किया था आई थिंक नवंबर की एक तारीख को, सुपर सॉलिड उसका रिस्पॉन्स यहाँ पे रहा है। और अब इसी खुशी में यहाँ पे लॉन्च हो रहा है दिसंबर एक को सीबीडीसी का स्टार्ट कर रहे हैं रिटेलर्स वाला प्रोजेक्ट, जहाँ पे कि रिटेलर्स जो होंगे वो कहीं ना कहीं आ, आ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो डिजिटल टोकन है वो ऐसा लीगल टेंडर रहेगा, आरबीआई ने पहले भी कह दिया है, एंड रिटेलर्स यानी कि आप और हम भी आएंगे। तो देखते हैं अगर इसका कुछ भी होता है तो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। हालांकि यहाँ पे अगर प्रेस रिलीज की बात करें तो आरबीआई ने ये चीज़ अनाउंस कर दी है कि जो डिजिटल रुपया है उसका पायलट यहाँ पे होने वाला है। हालांकि बहुत सिलेक्टेड लोगों को ही मिलेगा, जितना भी होगा मुझे ऐसा लगता है। तो ई रुपया जो होगा वो बेसिकली इस पूरे पॉइंट के ऊपर यहाँ पे रहेगा और ये आपका सेम ही डिनोमिनेशन रहेगा जो कि आपकी पेपर करेंसी या कॉइन में होता है। तो अगर आपके जेब में दस रुपये थे, दस रुपये का आपने कॉइन लिया तो उसकी वैल्यू बराबर है, यानी कि जैसे आज आजकल आप पेटीएम फ़ोनपे पे यूज़ करते हो ना, गूगल पे पे सेम तरीके से रहने वाला है। बस फ़र्क इतना है कि जो ई रुपया होगा, जो सीबीडीसी है वो बेसिकली एक ब्लॉकचेन बेस्ड करेंसी रहने वाली है जो प्राइवेट ही रहेगी मोस्ट प्रॉब्ली। अगर बाकी सारे बैंक्स में भी सर्वर लगा दिए तो फिर शायद डिसेंट्रलाइज कह लें, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली तो प्राइवेट यहाँ पे रहने वाली है। आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो अगर पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट्स पे अपडेटेड रह सके। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.